वो भाई फटाफट आग पकड़ ले इसने तो वाउ वो क्रैकलिंग विल्कुम बैक टू ठाकुर्स और अरफ व्लोग भाई इतने सारे लोगों के डिमांड आ रहे थे टेस्टिंग को लेकर मैंने ओल्रडी चैनल पर बहुत सारी टेस्टिंग वीडियो अपलोड कर दी हैं लेकिन अभी भी डिमांड आ रहे हैं और अब दिवाली को रह गया हैं सिर्फ कुछ दिन तो भाई आज सेना एक और स्पेशल टेस्टिंग वीडियो लेकर आगे हैं कि जो टेस्टिंग होगी वो नॉर्मल नहीं होगी बहुत ही जादा अमेजिंग टेस्टिंग की वीडियो आने वाली हैं क्योंकि बहुत ही दासू दासू चीजे मैं लेकर आया हूँ तो फड़वड आज दिखाता हूँ कि आज कौन-कौन से यूनीक क्रैकर्स मतलब बिलक कुछ अलग सा आया है कुरकुरे अनार है एग्रो कमपनी की तरफ से या एरगो कमपनी की तरफ से साइड करते हैं और यहाँ पर मैं अपको अगर दिखाओं तो यह कुछ यूनीक सा प्रोड़क्त है यह प्रोडक्त जो है ना अभी जो टेस्टिंग होगी मैं तब ही तुम और गया यह देखो ड्रैगन है यह कुम्फू के नाम से आता है काफी यूनिक सी चीज है अभी दिखाऊंगा कि इसका काम क्या है और कुछ ये अलग सी चीज भाई ये देखो ये कि पूरा का पूरा स्लेंडर है यहाँ पर देख पार होगे LPG स्लेंडर बना हुआ है काफी य यहाँ पर देख रहे हो यह अनार है लेकिन कैसा अनार है क्या है पता नहीं इसमें कलर और यह भारी वरकम पैकेट है मतला अनार इतने जादा भारी मैंने नहीं देखे है भी तो कुछ यह काफी भारी है फिर यहाँ पर एक देखो अपने पास आ जाता है क्या नाम है इसका side करते हैं यहाँ पर देखो आप इसको तो यह छोटा सा packet है लेकिन इस छोटे से packet में बहुत बड़ा धमाका चुपा हुआ है और फिर अपने पास आता है silky shower भाई यह silky shower भी क्या चीज़ है भी चलाते हैं पता करते हैं तो item में आप लोगों को दिखा दिये सारे ही different different item है अब आपको मैं इसकी testing करके दिखाता हूँ और testing में पता लगेगा कि भाई इस सब आइटम क्यासे काम करते हैं तो फड़ावट चालू करते है testing तो भाई कैसा लग रहा है आज की इस वीडियो में स्टार्ट करने में कैसा मज़ा आ रहा है तुम लोग excited हो यहाँ पर crackers रखे हूँ है सारे unique unique पहले कभी यूज गया यह वाला cracker तो भाई फटा फट से सबसे पहले हम testing करने वाले हैं इसकी यह भाई शकल तो दिखा इसकी क्या है देखिए रहा यहाँ पर है कुरकुरे और लाइटर आ चुकी है भाई के आथ में तो चल भाई इसमें फटा फट से आग लगा और दिखा हमें कि क्या करता है यह तो भाई यह देख लो यह जल चुका है कुरकुरे ओहो एक नंबर भाई क्या लग रहा है यह वाउ हाइट काफी उपर है इसकी अराउंड मेरे ख्याल से पंदरा फुट तो होगी और काफी सही था तो भाई यह कुरकुरे जला के कैसा लगा तुम्हें बहुत हमाज आया नजार एक नंबर था और यह क्या लेक्या है और यह बाई साब यह क्या है गोल्ड रेन आ चुका है मरकरी कंपणिय का निका लियो भाई क्या है इसके इसका उभाई फटा फटा आग पकड़ ली इसने तो क्या लग रहा है बाई क्या हाइट है इसकी एक नंबर वाउ लेकिन काफी जल्दी यह खतम हो गया है टाइमिंग काफी कम लगी मझे इसकी गोल्ड रेन जलाके एक नंबर मज़ा आ गया और यह क्या बाई मून सब्सक्राइब करता है एक इतने बड़े दब्बे के अंदर संबल भी राइस भाई से निकाल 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 बिल्कुल भाई फाड़ो इसे यह देख में क्रैकरी मत फाड़ देना यार तुम लोग यह क्या चीज है यह इसकी सुली अच्छा यहां पर आग लगानी है है व fac a और यह बहुत अच्छा अनार है वाई यह क्राइक निकले भाई एक नमबर परक्टाइब कुछ इस तरीके गई और सेम एज यही चीज निकली है मज़ा आया देखके यहाँ पर देखो भाई पकड़के खड़ा हो गया लेकिन उल्टा पकड़ा सीधा कर भाई इसके नाम क्या है सिल्की शावर चलो भाई फटावर इसमें आग लगाओ वैसे निकाल के दिखाना क्या है यह अभी हमने जलाया था गोल्ड रेन तो लगवग लगवग उसी की तरह है सेम वैसे ही लग रहा है और सिल्की शावर तो मेरे ख्याल से वो गोल्डन था यह सिल्वर होने वाला है लगेए बाई आग तो लगाने जा रहा है बाई आग इसमें फटावट आग लगा दे पीछे हो जी हो फेस पीछे अरे वाँ ओए होए भाई साहब ये एक नमबर निकला है भाई एक नमबर काफी जबर दस्ता है सिलकी शावर आप लोगो उने देखा क्या अमेजिंग सी चीज थी हाइट बहुत जादा तुफानी थी टाइमिंग कम थी लेकिन यार अब मेरे हाथ मेंने एक यूनिक सी चीज है यहाँ पर आप लोग देख रहे हो के भारत कंपनी की तरफ से आने वाली फुल जड़ी नॉर नॉर्मल फुल जड़ी कैसी होती है देखो यहाँ पर मैं निकाल के दिखाता हूँ ट्रैकेट साइड में रखते हैं और यहाँ पर नॉर्मल फुल जड़ी निकल चुकी है यह इसको भी नीचे रख देते हैं कुछ इस तरीके की नॉर्मल फुल जड़ी दिखाई देती है लेकिन ये जो है भाई इसका नाम है रखा हुआ Whistling Sparkles मतलब सीटी बचाने वाली फिल जड़ी होने वाली है ये और यहाँ पर इसको open करके देखते हैं क्योंकि first time मैं देख रहा हूँ कि कोई Whistling फिल जड़ी मेरे हाथ लगी है और ये हुआ open यहाँ पर कुछ इस तरीके का निकला ओ ये क्या है भाई अच्छा ये इसकी packing है मुझे लगा था कि बड़ी सी फिल जड़ी होगी लेकिन इसके अंदर भी काफी सारी फिल जड़ीयां है और packing काफी सही की हुई है निकालते हैं भाई तुझे कहीं न कहीं से तो पैकेटी फाड देते हैं फटा फट से क्योंकि इससे असान option न कोई होता नहीं है पैकेट फाड़ो काम बन जाता है और यहाँ एक मिनट भाई से पकड़ना ये पकड़ो ये देखो भाई ये है नॉमल फुल जड़ी और ये है विसलिंग फुल जड़ी अब इन दोनों में फर्क क्या है वो तो टेस्टिंग करके ही पता चलेगा तो फटा फटा फट इनको आग लगाओ देखते हैं होता क्या है भाई लगा लगाओ किसके पाल लगा पहले तो यहां देखो यहां क्या सीन है अब नॉमल फुल जड़ी से ही विस्लिंग में लगाते हैं देखते क्या करता है नॉमल को देख रहे हो किस तरीके का है बस जल रही है इसके सीटी सुनी तुम लोगोंने लेकिन यह देखो नॉमल फुल जड़ी अभी तक जल रही है और यह विस्लिंग वाली फटा फट से जलके खतम हो गई भाई एक और दियो इसको मैं ट्राइब कितनी देर तक जलता ही है दुबार से ट्राइब करने जा रहा हूं यहां अब आज सुनी आपने और इसमें से स्पार्कल्स भी देखो नॉमल के मुकाबले कितने बड़े निकल रहे हैं लेकिन काफी पास्ट है भाई लाइटनिंग पास्ट कहते है इसे यह है फुल मजे वाली फुल जड़ी एक नंबर फुल जड़ी थी यह देखो यार यह दो ज लेकिन मज़ा जो इसने दिया है वो इसने नहीं दिया डेफिनेटली बहुत अच्छी चीज लगी विसलिंग फुल जड़ी आप लोगों ने देखी क्या जबॉर्दस कमाल की फुल जड़ी थी और अब अपने हाथ में आ चुका है स्वास्तिक चकर भाई स्वास्तिक नाम बता दूँ कि यह चकरी यूज़ करने के बाद मैं इस पूरे स्वास्तिक चकर को ना इसमें इसको आग लगाके पूरा खतम कर दूँगा तो इसको ऐसा ही नहीं फैकूंगा कि किसी के पैरों में आये कुछ भी आया तो और जो भी प्रोड़क्स हम लोग जलाते हैं यूज सेफ्टी से यूज़ करते हैं तो आप लोगों से यही उमीद करूगा और यही चाहाँ आपारवाई से यूज़ करना किसी के साथ यूज़ करना यानिकि अपने से जलेगी वाव भाई ये रुख गई है एक जिनट अगेन लग चुकी है इसमें आग वाव स्वास्तिक वाले चक्री काफी बढ़िया चला हमारे पास सर्फिस जो है कुछ ऐसा है मिट्टी वाला तो वहां अटक गया था लेकिन अब हम ट्राई करने वाले हैं क्या बाई कलर च सारी बेटरफ्लाई हमने यहां पर रख लिया फटबट आग लगाएं कोशिश कर भाई कि सब में आग लग जाए सब में सब में सब में बहुत बढ़िया और ये वाट डान्स और भाई कुछ में आग लगी है कुछ अटक गये है ये देखो यार कुछ अटक चुके है भाई फटा बट खोलो इस हुए और इसमें आग लगाते है वाओ साइज तो काफी बढ़िया लग रहा है बाई कलर 50-50 का और काफी साई आइटम है अब देखते हैं कि टाइमिंग क्या है बाई क्योंकि ऐसे मैंने प्रोड़क्त देखें जिनकी टाइमिंग बहुत कम होती है वो डिसपांटिंग होते है फटा बट से चेक करते हैं दो को एक साथ आग लाइने कोशिश करने हैं लगा दो भाई दूसरी में भी बट जो बट जो बट जो लग गई है लग गई है बहुत बड़िया वे दोनों चलेंगे अब भाई काफी सही कलर है यार वाउ काफी सह अनार ने अपने कमाल काफी अच्छा दिखाया अब है बारी मैजिक विप की फटाफट दिखाओ पहले यह है कैसी निकालो इसको अंदर से यह देखो लगए भाग पीछो पीछो कुछ भी हो सकता है औरे भाई यह क्या है यह तो लड़ी निकली यार बढ़िया काम कर रही है यह एक नमबर भाई बाई एक नमबर चीज निकली है बहुत मज़ा आ रहा है इसे देखने में वाउ देखा भाई magic वाले पटागे का कमाल क्या सई चीज निकली और यह क्या है भाई dragon slender bomb खोलना भाई साब ओ भाई साब यहाँ निकला है पूरा का पूरा slender इसका नाम है slender bomb और यहाँ पर LPG का connection अगर किसी के घर में नहीं है हमारे पास कुछ slender है आगे ले जाओ पड़ाब slender bomb का भाई से अब धमा का बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत मज़ा है इसको देखके तो भाई इसमें फटा फटना कुछ और slender में आग लगा ओ फटा फट लगा दो चलो फूक दो जला बाई जला जल्दी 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 जला और भाग जी ओ फटा पट कुमफू कितने जादा मार्शल आट दिखाता है तो यहां पर हमने चार पाकेट रख दिये लगा दे बाई एक में आग लगा दे लगा दे पीछे हो जाओ यार तुम लोग पीछी औरे बस बस एक में काफी है यह अपने अब जला देगा और यह देखो यह देखो यहां च तो भाई आज की वीडियो कैसी लगी तुम दों को कैसी लगी पहले यह बताओ तुम आज आया अगली वीडियो जो आज हम बनाने वाले उनमें और जाद मजा आने वाला है तो आप लोगों को भी कह रहा हूं अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो क्योंकि आ पहले वब हाउ झाले बपाय औरे प्द चैनल